नमस्ते वॉरियर्स, चलिए आज हम आपके कुछ सवाल देखते हैं। वाईजेड का कमेंट है, कोरोना जैसा बीमारी का दवा बना डाला सबने, पर कोई हमारे लिए इसका दवा या इंजेक्शन क्यों नहीं बना पाया सर? एस का दवा ऐसा क्यों नहीं बना जिसमें सभी को काम कर जाए, जैसे एकदम क्योर हो जाए या कंट्रोल में आ जाए? जिंदगी बिना दर्द का जिए सर, प्लीज हेल्प, कुछ समझ में नहीं आ रहा है। एंकिलोजिंग का बताइए सर, परेशान हो गई हूं लाइफ से। मोटिवेशनल वीडियो का भी कमेंट है, सर सर साइंस इतनी आगे चली गई, इंडिया में एड्स, कैन्सर जैसी भयानक बीमारी का इलाज आ गया है, तो एएस का क्यों कोई परमानेंट इलाज नहीं आ रहा है सर? प्लीज प्लीज रिप्लाई। बुरा लगता है ऐसे सवाल पढ़कर, दिखाता है कि वॉरियर्स कितने दर्द और तकलीफ में है। लेकिन क्या एएस का इफेक्टिव दवा उपलब्ध नहीं है? क्या एएस आज के दिन ठीक नहीं हो सकता है? मुझे तो ऐसा नहीं लगता है। इतने सारे वॉरियर्स हर रोज ठीक हो रहे। ankylosing spondylitis के लिए आज भी बहुत अच्छी और इफेक्टिव दवा उपलब्ध है। बहुत सारे वॉरियर्स के साथ ऐसा होता है कि ankylosing spondylitis की दवाओं के बारे में पूरी जानकारी न होने की वजह से या तो फिर कुछ गलतियों की वजह से उनका एएस ठीक नहीं होता है और दर्द बराबर बना रहता है। तो चलिए आज हम एएस से ठीक होने के लिए एक चेकलिस्ट बनाते हैं। चेकलिस्ट में से सभी पॉइंट फॉलो कीजिए तो जरूर अच्छे हो जाओगे। एक, क्या आप रूमेटोलॉजिस्ट को मिल रहे हो? रूमेटोलॉजिस्ट एएस के स्पेशलिस्ट है, वो एएस को ट्रीट करने के लिए ट्रेंड होते हैं। उनको नए उपचार विकल्प जैसे बायोलॉजिक्स और Tofacitinib के बारे में डिटेल जानकारी होती है। तो सबसे पहले अगर आप रूमेटोलॉजिस्ट को नहीं दिखा रहे हो तो ज़रूर दिखा दीजिए। हर शहर में रूमेटोलॉजिस्ट उपलब्ध नहीं है तो नज़दीकी बड़े शहर के रूमेटोलॉजिस्ट को दिखा सकते हो, उनको मिल सकते हो। काफ़ी सारे रूमेटोलॉजिस्ट ऑनलाइन कंसल्ट करते हैं तो ऑनलाइन भी दिखा सकते हो। दो, एएस की दवा। एएस के लिए चार ग्रुप्स की दवा होती है, एनएसएआईडीज, सल्फासालाजीन, बायोलॉजिक्स और Tofacitinib. अगर एनएसएआईडीज और सल्फासालाजीन जो साज साजों के नाम से उपलब्ध है, इनसे आपका ankylosing spondylitis कंट्रोल में नहीं आता है तो बायोलॉजिक्स और Tofacitinib गोली उपलब्ध है। बायोलॉजिक्स महंगे हैं मगर Tofacitinib गोली इतनी महंगी नहीं है। इन दवाइयों के बारे में समझ लीजिए ताकि आप अपने रूमेटोलॉजिस्ट से इसके बारे में डिस्कस कर सकते हैं। इन दवा से जुड़े वीडियो मैं नीचे डिस्क्रिप्शन में दे रहा हूं, ज़रूर देख लीजिए।
बायोलॉजिक्स और Tofacitinib अच्छे और इफेक्टिव ऑप्शंस है और इनसे ankylosing spondylitis कंट्रोल में आता है। तीन, दवा बराबर खानी है। काफ़ी वॉरियर सोचते हैं रूमेटोलॉजिस्ट क्या करेंगे, एनएसएआईडीज या सास साजो लिखेंगे, मुझे बायोलॉजिक्स तो लेने नहीं है, इसलिए वो अपने हिसाब से बिना रूमेटोलॉजिस्ट को दिखाए सालों साल एनएसएआईडी या तो फिर सास साजो अपने हिसाब से खाते रहते हैं। ऐसा करने से तो एएस ठीक नहीं होने वाला है। कुछ वॉरियर्स अच्छा लगने पर खुद ही दवा बंद कर देते हैं। ऐसा मत कीजिए, रूमेटोलॉजिस्ट को बराबर दिखाते रहिए और उनकी गाइडेंस में दवा लीजिए। चार, व्यायाम। एएस में नियमित व्यायाम, रेगुलर एक्सरसाइज बहुत ज़रूरी होता है। व्यायाम दवा के इतना इफेक्टिव है। तो अगर आप कमर पीठ का व्यायाम नहीं कर रहे हैं तो ज़रूर चालू कर दीजिए। फिजियोथेरेपिस्ट को मिलकर व्यायाम सीख लीजिए और चालू कर दीजिए। सिर्फ यूट्यूब पर देखकर या ऐसे ही अपने हिसाब से नहीं कीजिए, उसमें कुछ गलत भी हो सकता है और दर्द बढ़ भी सकता है। पाँच, लो स्टार्च डाइट। काफ़ी वॉरियर्स का एएस लो स्टार्च डाइट से कम होता है। अपने रूमेटोलॉजिस्ट को इसके बारे में उनसे बात कीजिए और डायटिशियन से समझकर फिर लो स्टार्च डाइट फॉलो कीजिए। डायटिशियन से समझ-, समझना अच्छा होगा क्योंकि वो इसका ख्याल रखेंगे कि आपको लो स्टार्च डाइट से जुड़ी दिक्कतें नहीं आए और कोई तकलीफ ना हो। छः और तीन चीज़ें हैं जिनका आपको ख्याल रखना है। एक, आपकी नींद का ध्यान रखना है। अगर नींद कम हो या अच्छी ना हो तो बॉडी को आराम नहीं मिलता है और एएस कंट्रोल में आने में तकलीफ हो सकती है। आपके काम, अगर आपका काम बहुत ज़्यादा हो, भागम दौड़ बहुत ज़्यादा हो तो एएस कंट्रोल में आने में दिक्कत हो सकती है। तो काम बहुत ज़्यादा तो नहीं हो रहा है ना, ये ज़रूर देखिए। स्ट्रेस और टेंशन, इससे भी एएस को कंट्रोल में लाने में दिक्कत हो सकती है। कोई पर्टिकुलर प्रॉब्लम या टेंशन, या तो फिर एएस का ही टेंशन या छोटी-छोटी चीज़ों का टेंशन लेने की आदत, किसी ने कुछ कह दिया तो उसका टेंशन, लेट हो गए उसका टेंशन, काम समय पर नहीं हो रहा है उसका टेंशन, ऐसी छोटी-छोटी चीज़ों का टेंशन लेने की आदत से भी एएस के कंट्रोल में आने में दिक्कत आ सकती है। तो इसका ज़रूर ख्याल रखिए। तो फिर वॉरियर्स, इस चेकलिस्ट को लिख लीजिए, खुद को आधा घंटा दे दीजिए, इस चेकलिस्ट के साथ बैठिए, देखिए आपकी कहाँ गलतियां हो रही है और उन्हें ज़रूर चेंज कर दीजिए। I am sure ये सब करेंगे तो आप आपके एएस को ज़रूर कंट्रोल में ला सकेंगे। धन्यवाद दोस्तों आज हमसे जुड़ने के लिए। अगले हफ्ते ज़रूर मिलेंगे और एक वीडियो के साथ। तब तक मुस्कुराते रहिए। धन्यवाद।